दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. एक प्लेलिस्ट बनाई है मैंने मेरी पहली प्रेगनेंसी सहर्ष के नाम से, जो मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी है। तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी सक्सेसफुल नहीं रही। तो मेरे जो भी एक्सपीरियंसेस हैं मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, वीडियोस बनाना चाहती हूँ। और ये भी मैंने आपको बोला था कि एक वीडियो में सब कुछ कवर कर पाना बहुत ही मुश्किल है। तो वो सीरीज़, वो जो वीडियो है वो लगातार आप देखिए ताकि आपको शुरू से लेके लास्ट तक सारी बातें समझ में आ जाएंगी कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था। तो मैं अपनी स्टोरी के दौरान ही आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी बताऊंगी जो आपको नहीं करनी है, क्योंकि मैं अगर स्पेसिफिक किसी चीज़ की बात करूंगी तो आपको वो चीज़ें ज़्यादा क्लियर नहीं होंगी, लेकिन अगर मैं मेरी स्टोरी से अगर आप समझिएगा तो आपको बहुत सब कुछ क्लियर होगा। और कहा जाता है ना कि आप जितनी भी चीज़ें पढ़ लीजिए, चाहे बुक्स हो, ब्लॉग्स हो, कोई भी वेबसाइट छान मारिए, आपको जितना एक्सपीरियंस आपकी लाइफ देती है उतना एक्सपीरियंस ये बुक्स नहीं देते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर इसके पहले की जो वीडियो है अगर मिस हो गई है तो उसके लिए भी अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। बढ़ते हैं अपने स्टोरी के तरफ। बात उस समय की है जब मेरी शादी बहुत जल्दी हो गई थी। देखिए, मैं अभी कॉलेज में ही थी तब मेरी शादी हो गई थी at the age of twenty. But आज के ज़माने में कोई बीस साल में शादी नहीं करता है, ये भी एक फैक्ट है। इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई थी कि आपको शादी कब करनी चाहिए, जो एक आइडियल टाइम होता है उसके ऊपर बनाई थी। तो आप सब कुछ जाके वीडियो देख लीजिए अगर। और देखिए, सही बात है, एक वीडियो के थ्रू अगर आप सोचिएगा कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे तो ऐसा नहीं होता है। आपको फॉलो करना पड़ता है, किसी इंसान को, किसी चैनल को आपको फॉलो करना पड़ता है। तो आप स्टार्टिंग से चीज़ें देखिएगा तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगी। तो जैसा मैंने बताया कि ये जो सेकंड पार्ट है तो उसके ऊपर मैं आपको अब कंटिन्यू कर दी मेरी स्टोरी। तो जैसे मैंने बताया कि 20 साल की एज में मेरी शादी हो गई थी और दो से ढाई साल के बाद हमने सोचा कि हमारे लाइफ में एक बेबी होना चाहिए और हमने प्रेगनेंसी प्लान के बारे में सोचा और सब कुछ बहुत ही नॉर्मल हो रहा था। और एक महीने के अंदर ही मेरा कंसीव हो गया था। मतलब मतलब जिस समय हमने सोचा और नेक्स्ट मंथ ही हमें गुड न्यूज़ आ गई थी। और ये जो पल था बहुत ही सुखद पल था, आप इमेजिन भी नहीं कर पाओगे। किसी भी लड़की के लाइफ में ये जो पल आता है बहुत ही खास होता है। आप लोग सब जब अपनी पहली बार टेस्ट कर रहे होते हैं, चाहे आप होम प्रेगनेंसी टेस्ट करो या बीटा एच सी जी, आप जब भी आप टेस्ट करते हैं, अगर ये टेस्ट पॉजिटिव आती है तो कितनी ज़्यादा खुशी होती है, इसको आप बयान नहीं कर सकते हैं। आप लोग सब एक्सपीरियंस कर चुके हैं। और जब ऐसा आया और मैंने खुद अभी भी वो प्रेगा न्यूज़ का एक ये था, स्ट्रिप था, वो मैंने अभी भी रखा है संभाल के। वो मेरी फर्स्ट, और देखिए होता है ना कि फर्स्ट फीलिंग ही अलग होती है, वो सारी चीज़ें ही अलग होती हैं। तो जब दिखाया सब कुछ नॉर्मल था, फिर हमने डिसाइड किया एक दो दिन के बाद नेक्स्ट डे या फिर शायद उसके नेक्स्ट डे कि हम लोग डॉक्टर से मीट करेंगे। और अभी आप बात सुनो क्या होती है, आप धीरे धीरे समझना। हम लोग डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने बोला कि आपको जाना पड़ेगा, जो आपकी गायनेकोलॉजिस्ट है उसे स्पेसिफिकली मिलना पड़ेगा, क्योंकि हमने नॉर्मल डॉक्टर को दिखाया, जो हमारे सीजीएचएस के डॉक्टर होते हैं उनको दिखाया। तो उसके बाद वहाँ पर गए तो फिर उन्होंने सबसे पहले जो किया था वो किया था अल्ट्रासाउंड स्कैन। जो आपकी फ़र्स्ट अल्ट्रासाउंड होती है उससे आपको पता चलता है कि आपका जो बेबी है वो सैक में बन रहा है कि नहीं, उसकी अच्छे से पोजीशनिंग हो गई है या नहीं। तो उस वक्त फिफ्थ हफ्ता था और मे बी शायद बेबी की हार्ट बीट भी आ गई थी। मुझे अच्छे से याद है कि मुझे पहली जो मेरी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट आई थी उसमें ही आपको क्लियर होता है कि आपकी सिंगल प्रेगनेंसी है या ट्विन प्रेगनेंसी है और बेबी की हार्ट बीट आ गई है या नहीं आ गई है। तो वो सब कुछ ऐसे लिखा हुआ था कि सिंगल लाइफ फीटस, तो बहुत ज़्यादा खुशी मिली थी। तो ये सब कुछ बहुत नॉर्मल चल रहा था नॉर्मली मेरा। लेकिन हाँ, एक जो चीज़ मैंने गलती की थी स्टार्टिंग में, वो ये गलती की थी कि अपने को जो थोड़ा सा precautions लेना होता है वहाँ से मैंने शुरुआत नहीं की, क्योंकि देखिए आदत भी नहीं थी, सही बात है आदत भी नहीं थी और एडजस्ट होने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो थोड़ा सा आप लोग जो अगर प्लान कर रहे हैं तो पहले तो प्रेगनेंसी प्लान करने के पहले बहुत सारे टेस्ट ज़रूर करवा लीजिएगा, जो कि आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी है। और जैसे ही आपको पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको उस हिसाब से अपने डाइट को भी मेंटेन करना है, अपने लाइफ स्टाइल को भी मेंटेन करना है। ये चीज़ें आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जो मैंने नहीं की थी वो एक बहुत बड़ी गलती थी। ये हुआ, फिर धीरे धीरे करते करते आया ग्यारहवां हफ्ता, बारहवां हफ्ता, तेरहवां हफ्ता, ये भी पास हो गया। और डॉक्टर्स ने मुझे किसी तरह का NT scan करने नहीं बोला, ना ही double marker test बोला, ना ही इस तरह की कोई भी एक्टिविटीज़ हुई, क्योंकि उस समय की जो अल्ट्रासाउंड स्कैन होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये आप लोग नोट कर लीजिएगा कि अगर आपकी जो फिफ्थ सिक्स्थ हफ्ते में जो अल्ट्रासाउंड होती है, अगर उस समय बेबी का हार्ट बीट पता चल गया, उसकी पोजीशनिंग पता चल गई, उसके बाद जो नेक्स्ट जो अल्ट्रासाउंड है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो NT scan के बारे में होता है। तो देखिए NT scan के बारे में मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, वो आप लोग नहीं देख रहे हैं तो प्लीज़ जाके पहले उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा कि NT scan इतना ज़रूरी क्यों होता है। उसके बाद मैं अपनी नेक्स्ट जो कहानी है वो बताऊँगी। तो अभी ये था ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां हफ्ता, जो कि बहुत क्रूशियल होता है आपके NT scan के लिए। डबल मार्कर, triple मार्कर जो टेस्ट होते हैं वो काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो एक बार ज़रूर ये सारे टेस्ट के बारे में डॉक्टर से अपने ज़रूर पूछिएगा। और नेक्स्ट स्टोरी अगर आपको मेरी जाननी है इसके बाद की, तो फिर से मेरे चैनल पे आके ज़रूर विजिट करिएगा, पार्ट थ्री ज़रूर बनेगा। तो थैंक यू सो मच. अगर आप लोग फॉलो कर रहे हैं शुरू से लेके अभी तक तो मुझे बहुत खुशी होगी, क्योंकि देखिए आपको समझ में आएगा, क्लियर होगी सारी बातें, तो काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। तो स्टार्टिंग से लेकर अभी तक सारे वीडियोस ज़रूर देखिए। Thank you so much for watching Twins My World.